नमस्कार, मैं हूं अभिषेक कुमार, आप देख रहे हैं Mi Media News और वक्त हो गया है दिन भर के सभी बड़ी खबरों का। Supreme Court ने खनिजों पर लगने वाले रॉयल्टी को लेकर केंद्र को एक बड़ा झटका देते हुए फैसला सुनाया कि खनिजों पर लगने वाली रॉयल्टी टैक्स नहीं है। Chief Justice D Y Chandrachud की अध्यक्षता वाली नौ जजों की Supreme Court की बेंच ने आठ एक बहुमत से अपने ही कई पुराने फैसले को रद्द कर दिया। मुख्य न्यायाधीश चंद्रचूड़ ने फैसला सुनाते हुए कहा कि संसद में पास संविधान की सूची दो की प्रविष्टि पचास के तहत खनिज अधिकारों पर कर लगाने की शक्ति नहीं है। केंद्र सरकार ने लोकसभा में बताया कि इस साल हज के दौरान कुल दो सौ एक भारतीय हज यात्रियों की मौत हुई है। किरण रिजिजू ने कहा कि ज्यादातर मौत सांस संबंधी परेशानी और दिल का दौरा पड़ने के कारण हुआ। बता दें कि इक्कीस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक हज यात्रा के दौरान दो सौ एक भारतीय हज यात्रियों की मृत्यु हुई है। उनमें से अधिक मौतें सांस संबंधी कारणों और दिल का दौरा पड़ने से हुआ है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने MUDA घोटाले के संबंध में कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया के इस्तीफे की मांग की। जोशी ने आज संसद के बाहर मीडिया से बातचीत कर आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री सीधे तौर पर घोटाले में शामिल हैं। उन्होंने मांग की कि इस मामले को सी बी आई को सौंपा जाना चाहिए। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत उत्तर प्रदेश के अंठानवे हजार कर्मचारियों को तीस लाख रुपए के जीवन बीमा का लाभ मिलेगा और सामयिक मृत्यु होने की दिशा में उनके परिजनों को यह धनराशि दी जाएगी। जहां एन एच एम की ओर से सभी जिला कार्यक्रम प्रबंधकों को इसके लिए दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। बिहार के CM Nitish Kumar ने विधानसभा में राजद विधायक को टोकते हुए महिलाओं पर टिप्पणी की। इसके बाद विपक्ष ने हंगामा शुरू कर दिया। इस बीच समस्तीपुर से लोजपा रामविलास की सांसद संभवी चौधरी ने नीतीश कुमार का सपोर्ट किया। इसके साथ ही उन्होंने नीतीश के बयान का मतलब भी समझाया है। दोस्तों, आगे की खबर पर चलने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दे, कमेंट कर अपनी प्रतिक्रिया दे और इसे शेयर जरूर कर दे। आपके ऐसा करने से हमारा और हमारी टीम का हौसला और बुलंद होता है और हम रोजाना इसी समय पर आप लोगों के लिए दिन भर की बड़ी खबरें लाते रहते हैं। केंद्रीय विदेश मंत्री एस जयशंकर आज लाओस की तीन दिवसीय यात्रा पर पहुंचे हैं। इस दौरान वह व्यापार और निवेश सहित विभिन्न क्षेत्रों में आसियान भारत के बीच सहयोग की समीक्षा करेंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दरबार हॉल का नाम बदलकर गणतंत्र मंडप और अशोक हॉल का नाम बदलकर अशोक मंडप रखा है। जहां राष्ट्रपति के इस फैसले पर कांग्रेस की वरिष्ठ नेता प्रियंका गांधी ने केंद्र की एन डी ए सरकार को घेरा। उन्होंने कहा कि दरबार की कोई अवधारणा नहीं है, लेकिन शहंशाह की अवधारणा है। भारत के दौरे पर पहुंचे ब्रिटेन के नए विदेश मंत्री डेविड लोनी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व एन एस ए अजीत डोभाल से मुलाकात की और विदेश मंत्री एस जयशंकर के साथ द्विपक्षीय बैठक की।
लोमी जयशंकर की अगुवाई में हुई बैठक में ब्रिटेन भारत प्रौद्योगिकी सुरक्षा अभियान शुरू करने का ऐलान किया गया। विदेश मंत्रालय की तरफ से बताया गया है कि दोनों विदेश मंत्रियों के बीच एफ टी ए को लेकर भी बातचीत हुई है। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने संसद को बताया कि इस साल सोलह जुलाई तक सहारा समूह की सहकारी समितियों के चार पॉइंट दो लाख से अधिक जमाकर्ताओं को तीन सौ बासठ पॉइंट इक्यानवे करोड़ रुपए दिए गए हैं। शाह ने राज्यसभा में एक लिखित उत्तर में कहा कि C R C S Sahara refund portal के माध्यम से इसे आसान बनाया गया है, जिसे उनतीस मार्च दो हज़ार तेईस को Supreme Court के आदेश के बाद स्थापित किया गया था। भारत के प्रधान न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाले Supreme Court कॉलेजियम ने केंद्र सरकार से कलकत्ता हाईकोर्ट के नौ अतिरिक्त जजों का कार्यकाल एक वर्ष बढ़ाने की सिफारिश की है। कॉलेजियम में जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस we are Gavai भी शामिल हैं। सेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने घुसपैठ और आतंकवाद विरोधी अभियानों में शामिल बलों की तैयारियों की समीक्षा करने के लिए कश्मीर घाटी में नियंत्रण रेखा के पास अग्रिम इलाके का दौरा किया। बता दें कि कल कारगिल विजय दिवस की रजत जयंती मनाई जानी है, जिसमें शामिल होने के लिए PM Modi भी पहुंचेंगे। केंद्रीय मंत्री सुकांत मजुमदार ने PM Modi को पत्र लिखकर उत्तर बंगाल को पूर्वोत्तर से जोड़ने की मांग की है। वहीं टी एम सी ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए इसे बंगाल विरोधी बताया। भारी बारिश के बीच मुंबई वासियों के लिए गुड news, बी एम सी ने वापस लिया पानी कटौती का फैसला। राजस्थान सरकार छत्तीस हजार वरिष्ठ नागरिकों के लिए जल्द तीर्थ यात्रा का आयोजन करने जा रहा है, जहां देवस्थान मंत्री ने विधानसभा में इस संबंध में जानकारी दी। वजन कम करने के लिए यह मौसम बहुत ही अनुकूल माना जाता है। अगर आप भी अपना वजन कम करना चाहते हैं तो तीन लीटर पानी में एक नींबू का रस मिलाकर दिन भर पिए। एक वीक में आपका वजन एक किलो कम हो जाएगा। इसी तरह जितना वजन कम करना चाहते हैं उतने वीक इसका सेवन करें। SSC ने संयुक्त स्नातक स्तरीय परीक्षा दो हज़ार चौबीस के लिए जारी आवेदन की तारीख को बढ़ा दिया है। आयोग द्वारा चौबीस जुलाई को इस संबंध में अधिसूचना जारी की गई है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इस परीक्षा के लिए अब सत्ताईस जुलाई की रात ग्यारह बजे तक पंजीकरण कर सकेंगे। आवेदन करने के लिए उम्मीदवार को SSC की आधिकारिक website S S C dot G O V dot in पर जाकर आवेदन करना होगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal आजकल तिहाड़ जेल में बंद है, जहां आपके नेताओं का आरोप है कि जेल में केजरीवाल के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है। इसी को लेकर सीएम Arvind Kejriwal के समर्थन में इंडिया ब्लॉक तीस जुलाई को जंतर मंतर पर विरोध प्रदर्शन करेगा। फरीदाबाद में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। करीब एक घंटे में कई बार यहां भूकंप के झटके महसूस किए गए। इस दौरान लोग अपने घरों से बाहर निकल आए। वहीं बार बार भूकंप के झटके महसूस किए जाने से लोगों में दहशत का माहौल है। Chardham की यात्रा पर आ रहे पर्यटकों और श्रद्धालुओं के वाहनों में ट्रेस बैग की चेकिंग की जाएगी, जहां मुख्य सचिव राधा रतूड़ी ने इसके लिए निर्देश जारी किया है। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने आज सभी विधायकों से बैठक कर स्पष्ट किया कि चुनाव किसी भी वक्त हो सकता है। साथ ही इसके लिए उन्होंने सभी को तैयार रहने की हिदायत दी है। आज छत्तीसगढ़ के नया रायपुर में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने आयोजित Green Steel Summit दो हज़ार चौबीस का शुभारंभ किया। बता दें कि इस समय देश में कुल उत्पादित स्टील में प्रदेश की भागीदारी पंद्रह से बीस प्रतिशत है। मध्य प्रदेश के बुधनी और विजयपुर दो सीटों पर उपचुनाव होना है, जिसे लेकर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष का कहना है कि वे एम पी में गठबंधन में हैं और मिलकर उपचुनाव लड़ेंगे। हिमाचल प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री एवं राज्य रेड क्रॉस समिति के अध्यक्ष धनीराम सांडिल की अध्यक्षता में राज्य रेड क्रॉस प्रबंधक समिति की बैठक आयोजित की गई। इस दौरान सांडिल ने कहा कि हिमाचल प्रदेश से पहली बार स्कूली छात्र रेड क्रॉस में शामिल किए जाएंगे, जहां प्रदेश के नौवीं से बारहवीं कक्षा के छात्रों को शामिल किए जाने का निर्णय लिया गया है। जी हां दोस्तों, मैं देख पा रहा हूं कि आप में से अधिकतर लोगों ने इस वीडियो को लाइक किया है, कमेंट कर अपनी प्रतिक्रिया दी है और इसे शेयर भी किया है, लेकिन अभी भी कुछ लोग बाकी है, इसलिए उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज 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 आप भी वीडियो को लाइक कर दे, कमेंट कर अपनी प्रतिक्रिया दे और इसे शेयर जरूर कर दे। दोस्तों ये थी दिन भर की बड़ी खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल पर नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल के ऑल ऑप्शन को दबा दें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि देश और दुनिया की तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।